चाहते तो हम इसो कब जब भी कर सकते थे लेकिन पुरानी जान पहचान है इसलिए सोच आपको बताते चले कब दे रहे हैं हो जमीन देखे तो यह विलेन है कापी देर आने वाला केरेक्टर है भाई बिकिसी ने ना सुनी ती एक सुनी सी दसता ये सुनाता जा रहा हूं सुन्जरा तो इस फिल्म में वैसाली कितना इंपोर्टेंट रखता है चुकि बिहार पे अधारित विहार में वैसाली कितना महत्पून रखता है यह बिहार नहीं पुरा देश के खोना-खोना से हर लोग जानता है नमस्कार मैं हूँ धर्मेंद और आप देख रहे हाजिपूर नियूज टुडे और आपको बता दू कि फिल्म नफीसा जो बाली का ग्रीकान पर अधारित है उसका टीजर लॉंच हो चुका है और टीजर लॉंच हो जाने में हमारे वैसाली जिला से दो कैरेक्टर रोल प्ली करने वाले लोग उस फिल्म में शामिल है जिसमें एक सिंगर जो एक गाना-गाए है वो सिंगर इसमें है और एक जो विलेन के रूप में है वो हमारे साथे सबसे पहले हम विलेन से सुरुवात करेंगे फिर म्यूजिक में आगे सबसे पहले श्वागत है आपका हाजिपू और उस फिल्म में नफिसा फिल्म एक ऐसी फिल्म है जो बालका गिरिह कांड पर अधारित है और सची घटना पर अधारित है यह फिल्म जो है इसमें किरदार सब किरदार एक अहम किरदार है और उसमें मैंने भीलिन का रॉल अदा किया है और जल्द ही यह बरे परदे पर वाली फिल्म है क्योंकि इसके राइटर डारेक्टर कुमार नीरत जी है और उन्हों ने बहुत समय देकर इस फिल्म को लिखा भी है और बनाया भी है लगवाद चार साल लों से उन्होंने इस कहानी पर काम किया है तब जाकर यह फिल्म आज रुपहले परदे पर आने के इस देखें बाली का ग्रिक कांड एक निगेटीव रोल है उसमें आपका निजीव रूल है तो क्या नहीं दिखाइए गा तब तक वह पोजीटीव का महत्व नहीं पता चलेगा अगर राम नहीं होंगे तो राम का भी उतना महत्व नहीं दिख पाएगा तो वही चीज इस character ने ही इस film को ब्रचा और बांधा है तो negative जरूर है किरदार लेकिन हम लोग की सोच है कि positive हो और शीख मिले इस film से बच्चे बच्चियां इस कहानी से सीख लेंगे कि कोई भी गलत चीज करने का नतीजा गलत ही होता है अपने माबाप का जो भी आदर समान करना चाहिए उनकी बातों को मानना चाहिए नहीं तो कहीं न कहीं आप गलत जगह में पस सकते हैं तो इस चीज को इस film में दिखाया है और बच्चे बच्चियां इससे बहुत ज्यादा शीखने को मिलेगा उनको काफी उनको मोटिवेट करेगा यह फिल तो हम सभी को इंतिजार है और दर्सों को ने भी खुब सरा है टीजर को देखते हैं इसलब आप यसमें किये हैं गाना काई आपसे हम पहले वी बात कर चुके हैं काफी लोगों ने देखा था काफी लोगों को पसंद कियांग पिस गाना बिखा तो इसने गए-ग्र करता हूं कि इस से पहले भी आपने धरमेदर जी आपने खुद मेरा इंतर्वियू लिया था और हमारे इस नफ़ी सा मूवी को लेकर जो की हमारे डिरेक्टर और राइटर जो कुमार नीरस सर है जिनों ने इतनी मेहनत करी है और इतना बड़ा बिरा उन्होंने उठाया हमारे बिहार के बारे में हमारे बिहार के उपर जो हो रा जो अत्रचार है उसके बारे में एक इतनी अच्छी फिल्म बनाने की कुशिश उन्होंने की और हम जासे कलागारों को भी उन्होंने मौका दिया इसम परफॉर्म करनी के लिए बोले तो मतलब गाना गाने के लिए जिस गाने को मैंने लिखा और कंपोस किया गाया भी सरको बहुत पसंद आया और यह गाना वाकई में सॉरी यह फिल्म वाकई में बहुत धमाल मचाने वाली है और हमारे बिहार क्या हमारे पुरे भारत के लिए एक बहुत अच्छी सीख लेकर आने वाली यह फिल्म है है और बाली का ग्री कार्ड में बहुत सारे राजनीतिक चेरों का भी नाम है लेकिन फिल्म में उस करेक्टर नहीं होगा लेकिन फिल्म को जिस तरह से दिखाए गया है क्या उसमें लोग पहुंचेंगे त्रेटर तक बिल्कुल पहुंचेंगे देखिए चाहिए वो गलत करन देखेंगे और वो भी समझेंगे कि भाई सही में गलत नहीं करना चाहिए कि कल होकर हमारे उपर भी यह चीज़ ना आ जाए तो यह एक ऐसी फिल्म है जो कि सब लोगों को देखनी चाहिए और बहुत बड़ा सुधार होगा हमारे समाच में और मैं आशा करता हूं मैं अप करी है और सब लोग इसको जरूर देखें और लोगों तक इस मेसेज को पहुंचाए और आमारा बिहार और अच्छा हो जाए तो यह नफीसा का टीजर लॉंच हो चुका है और ट्रिलर आएगा उसमें भी कुछ सिंस हमको देखने को मिलेगा लेकिन टीजर में जो कुछ गाना गया तो एक छोड़ा से गाना सुनेंगे और यह एक विलन की तांगे तो इनका एक आपका एक मतलों कुछ नाइचा आइश कुझा है इस फिल्म में गाना गाने से मुझे नहीं प्ता था कि मैंा गांभी पामगा या नहीं मुझे ये मौकाम बी या नहीं लेकिन ये जो मेरे सामने जो शक्स जो बैठाब है रहे नमीत सर्थ इन्हों नहीं मेरे लिए बात भी करी दिश्च से कि अपने बिहार गई एक लड़का है आप उसका एक बार सुनिये गाना वो लिखा है कैसा लगता है जैसा हो आप फिर बदलाईए तो जो हुआ सब सर के जरीये हुआ यह दोनों दोनों वहिसाली के सबसे बरी बात है इनका भी गर वहिसाली यह वहिसाली के है तो इस फिल्म में वहिसाली कितना इंपोलेंटी है उसी है तो कि आपने कहा कि प् concert कि आपको दिया कि stigma विए अव्युलैन की सिंगर गराए लेकिन ना मैं यह कहना हूं गा कि देखिए मैंachment माधियम हूं ऑ इनको वहाँ तक पहुंछाने में हो सक्रावन ने मेदद किया हो लेकिन सचा यह है कि इनके पास टाइलेंट है तभी वह वहां तक पहुंच पाए तो इनका में मैं बराई करना चाहा हूंगा कि इन्होंने बहुत अच्छा गाना गया और डारेक्टर और वहां के जो मीजिक डारेक्टर है उन सभी को पसंद आया तब जाक जरूरी है सिंगर का भी हम डालोग लेंगे लेकिन आपका जो का जैखन के जाखना होगा आज भाईया का जनम दीन है और इस जनम दीन पे भाईया को मैं एक गिफ्ट देना चाहता हूं जानते हैं वो गिफ्ट क्या है वो जो आपका मार्केट वाली जमीन है न उसे गिफ्ट देना चाहता है चाहते तो हम इस तो कब जब ही कर सकते थे लेकिन पूरानी जान पहचान है इसलिए सोच आपको बताते चले कब दे रहे हैं वो जमीन देखिये तो यह विलेन है कापी देर आने वाला क्यरेक्टर है भाई तो बताब हमें भी डर लगड़ा था कहीं अभी एकात कटा आप यह ना लिखवाले इसी फॉलो त्रुम में हम कहीं अभी पहुंच आते कछड़ी और तो विलेन सायब थे हमारे साथ है जो इन्होंने गाना गया था उस फिल्म का गाना एक छोड़ा सा सुन लेते हैं जो कि जाना जरूरी है तो वो कौन सा गाना है जो आप सुनाने था है किसी ने ना सुनी थी एक अंसुनी सी दास्ता इसे में गा देता हूँ अंसुनी सी दास्ता मैं सुनाता जा रहा हूँ सुन जरा मैं सुनाता जा रहा हूँ सुन जरा प्यास लगी थी सुको अजादी की बड़ी ही ऐसी गड़ी थी जो आने से पहले खो गई है सुनाता जा रहा हूँ सुन जरा ओ मैं सुनाता जा रहा हूँ सुन जरा तो ये गाना था एक डालोग आपने सुना काफी डरावना हमको डरा रहे थे सादे का काफी क्व्सूरत गाना रहा तो ये डालोग और गाना पूरा जो फिल्म आप जाएंगे थेर 실टर में जब फिल्म आएगी और फिल्म देखने जब जाएंगे तो काफी अच्शा रहेगा मूवि और आप लोगको सिनेवा क." अच्छा रहेगा movie और आप लोग को सिनेवा गर में जाकर देखना चाहिए, जो फिल्म बनाए गया तो पुरा हमारा समाज है, बहन, हमारी बहन, बेटी, दीच सबसे घेरा हुआ है और उसके यह film है ताकि इस लिए इसको दिखाया जा रहा है ताकि आप समाज में जो negativity रोल वारे लोग हैं जो किसी ना किसी तरह से हमारे बहुन बेटीओं को प्रतालित करते रहते हैं उन लोगों के लिए और आपके आपको सामने आने के लिए कि आप भी उसका विरोद करें खुल के विरोद करें ताकि आप उसका विरौद करेंगे तभी तो कोई भी जैसे कोई भी चीज होता है विरौद किया जाता है तभी उसका फैसला निकलता है तो आप इस फिल्म को जरूर जाएए सिनेमा घरों में जाएए और जब ये फिल्म आएगी तब आप एक पर जरूर देखेगा चुकि हमारे ये वैशाली जिला कितना महत्पूर्ण है हमारे लिए ये सब लोग जानता है तो आपसे निवेतन होगा कि आप जब भी फिल्म आएगी नफीसा सिनेमा घरों में तो आप जाए फिल्म को देखिए और खुड डिसाइड कीजिए कि किस तरह की फिल्म है और हमारे वैशाले जिला के लोगो हमारे जिली फिल्म आप ए जाए लोगर माहे जब झा तो आप जदूर्साइड कि ने कम कि अ